Hello friends, welcome to my YouTube channel. Hello friends, आज मैं फिर हाजिर हूँ आपके लिए एक नई रेसिपी लेके। आज मैं लेके आया हूँ मटर की सब्जी। ये मटर है, बेसिकली मटर दो तरीके से आप होते हैं, एक होता पीला, ये पीला मटर है, और एक होता हरा मटर। तो मैं बनाऊँगा पीले मटर की सब्जी। तो छोले की सब्जी बनाने के लिए या यूँ कहें मटर की सब्जी बनाने के लिए, पीले मटर की सब्जी के लिए हमें ये पीला मटर चाहिए। मैंने पीला मटर 250 ग्राम लिया और ये मैंने रात को भिगोने के लिए रख दिया, या फिर 8 से 10 घंटे आप इसको अच्छे से भिगो सकते हैं। इसके बाद ये मटर फूल के देखिए ऐसा हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, इसके बाद हम इसको बॉईल कर लेंगे। तो बॉईल के लिए मैंने कुकर ले लिया है और सारे छोले इसमें डाल देंगे पीले। तो पानी हमें इतना लेना है कि मटर अच्छे से डूब जाए और थोड़ा सा पानी उसके ऊपर आ जाए, बस इतना लेना है, क्योंकि ये पानी हम इसकी सब्जी में भी यूज कर लेंगे। इसी के साथ मैं इसमें आधा चम्मच नमक डाल दूँगा और, और एक चौथाई चम्मच इसमें मैं हल्दी डाल दूँगा। हम इनको बॉईल कर लेंगे। मटर है और ये बॉईल जल्दी होती है और ऊपर से ये भिगोया हुआ था, तो इसको हम दो सीटी लगाएँगे। जब तक हमारा छोला बॉईल हो रहा है तब तक हम मसाला रेडी कर लेते हैं। इसके लिए मैंने क्या किया, कुछ मिर्ची ली है मैंने, आप चाहो तीखा चाहते हो तो थोड़ा और बढ़ा सकते हैं। इधर मैंने पके हुए दो टमाटर लिए हैं, थोड़ा सा अदरक लिया है, ये लहसुन लिए हैं कुछ पीसेस, और ये एक प्याज लिया है। इनको हम कट कर लेते हैं और उसके बाद हम इसको मिक्सी में पीस लेते हैं। तो हमारा पेस्ट बन के रेडी हो चुका है। अब इसी के साथ हम करेंगे इसको फ्राई कर लेंगे मसाले को। हम कढ़ाई चढ़ा लेते हैं गैस पर। साथ ही मैं आपको मसाले दिखा देता हूँ। मैंने ये आधा चम्मच आमचूर पाउडर लिया है, एक चौथाई हल्दी लिया है, क्योंकि हल्दी हमने बॉईल करते टाइम भी डाला था। आधा चम्मच हमने लाल मिर्च ली है, एक चम्मच हमने गरम मसाला लिया है, एक चम्मच हमने धनिया पाउडर लिया है, आधा चम्मच हमने जीरा लिया है, आधा चम्मच हमने नमक लिया है। नमक हमने बॉईल करते टाइम भी डाला था और इसमें भी, तो ध्यान रखना नमक ज़्यादा ना हो। इधर मैंने कुछ काली मिर्च ली है तड़के के लिए, एक साबुत लाल मिर्च ली है सूखी, और ये तेज पत्ता लिया है एक। हमने कढ़ाई में तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल ले लिया है। तेल गर्म हो चुका है। इसके बाद हम एक एक करके चीज़ें डालना शुरू करेंगे। ये सबसे पहले हम इसमें तेज पत्ता डाल देते हैं।
इसके बाद हम मिर्च को तोड़ के डाल देते हैं इसमें और इसके साथ ही हम जिसमें जीरा भी डाल देंगे। और इसमें हम ये पेस्ट जो बनाया था, ये हम इसमें ऐड कर देंगे सारा। इसके बाद हम एक एक करके मसाले डालेंगे। ये हल्दी डाल दिया हमने, लाल मिर्च, गरम मसाला, हल्दी, धनिया पाउडर, ये नमक और ये आपका काली मिर्च। इनको मिला लेंगे अच्छे से और मीडियम फ्लेम पे इनको पकने के लिए छोड़ देंगे जब तक कि जब तक तेल और मसाला अलग अलग ना हो जाए। कुछ इस तरह का आपका मसाला हो जाए तो समझ लेना कि आपका मसाला पक चुका है। ये देखिए, तेल साइड से निकलने लगे और मसाला भी अलग होने लगे तो ये मसाला पक चुका है। अब इसी के साथ हम क्या करेंगे, इसमें बॉईल किए हुए छोले डाल देंगे। ये छोले थे जो बॉईल किए थे हमने, ये देखिए, और ये ना इस तरीके से होना चाहिए, सॉफ्ट होना चाहिए। टाइट रहेगा तो खाने में छोला अच्छा नहीं लगेगा, तो सॉफ्ट होना चाहिए। और पानी आप देख सकते हैं, पानी हमने कितना डाला था, तो पानी सारा हम इसमें पलट देंगे छोले विद पानी। तो मैंने छोले पलट के मिला दिया है अच्छे से। आपको अगर ग्रेवी और ज़्यादा चाहिए तो आप उसको थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं, ये देखिए। और इसको 10 मिनट के लिए इसको मीडियम फ्लेम पे और पका लीजिए, छोला बन के रेडी हो जाएगा। हम इसमें थोड़ा सा पानी और डाल देंगे क्योंकि हमें इनको हल्का सा ग्रेवी चाहिए। ये लीजिए। तो हमारे 10 मिनट हो चुके हैं और छोला हमारा बन के रेडी है। इसी के बाद हम इसमें आमचूर जो पाउडर था वो हमने आधी चम्मच इसमें डाल दिया। इसको अच्छे से मिला लेंगे और इसको फिर हम सर्व करते हैं। तो दोस्तों आप देखिए, हमारी पीले मटर की सब्जी बन के रेडी हो चुकी है खाने के लिए। बहुत टेस्टी लगती है। आप इसको पूड़ी, पराठा, चावल, पुलाव के साथ आप इसको ट्राई करिए और खाइए और हमें बताइए कि यह सब्जी आपको कैसी लगी। और हमारा चैनल सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए।